है भाई। दस हज़ार किलोमीटर पे Hunter थ्री फिफ्टी का चेन सेट जवाब दे गया है भाई। और ढाई लाख रुपए में अगर ये क्वालिटी दे रही है एनफील्ड तो भाई कोई फ़ायदा नहीं है इसको लेके। तो यार इस प्राइस रेंज में अगर आप एनफील्ड लेना चाह रहे हो, खासकर Hunter थ्री फिफ्टी, भाई मत लो। एनफील्ड लोगे ना अगर आप, हंटर लोगे फिर कोई भी Royal Enfield लोगे, एक साल चलाने में तो उसको बहुत मज़ा आएगा, बट उसके बाद उसके खर्चे भाई आपको दिखने लग जाएंगे। हाँ जी, क्या हाल है। आज एक और बहुत ही बेहतरीन वीडियो मैं आपके लेके आ चुका हूँ। आज भी फिर से बात करने वाले हैं Hunter three fifty, Royal Enfield Hunter three fifty की। आज मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ क्योंकि यार मैंने ना इसके टेन थाउजेंड किलोमीटर्स कंप्लीट कर दिए हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो देखो दस हज़ार नौ सौ पच्चीस पूरे पूरे इलेवन थाउजेंड होने वाली है। तो एक साल हो गया इसको मेरे को, मतलब इसको ऑन करते हुए। मैंने पिछले साल सोलह दिसंबर को ली थी, sixteen of December twenty twenty two, होने वाला एक साल। Today six of December, दस दिन रह गए हैं और दस हज़ार मैंने चला दिया। एंड इसकी first major service in the sense जो एक तो वन थाउजेंड पे होती है, वन थाउजेंड मतलब वो फाइव हंड्रेड किलोमीटर पे होती है, वो उसमें इंजन चेंज होता है। और एक होती है टेन थाउजेंड किलोमीटर पे उसके बाद जिसमें इंजन चेंज होता है, जिसको एक मेजर सर्विस आप मान सकते हो। तो उसमें क्या क्या चीज़ है एंड क्या क्या चीज़ें मेरे को मतलब इसकी क्या मेरा Ownership review है, इसको ऑन करते हुए मेरे को क्या क्या डिफिकल्टीज फेस हुई एंड क्या है, वो सब मैं आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ। हाँ जी, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करूँगा सर्विसिंग। मैंने अभी दो तीन दिन पहले इसकी सर्विस कराई टेन थाउजेंड किलोमीटर्स की, जिसमें मतलब मैंने करवाई थी ten thousand six hundred kilometres के आसपास, तो इतनी चल गई थी। तो उसमें मेरे कितने पैसे लगे, क्या क्या चीज़ें चेंज हुई एंड क्या क्या चीज़ें अभी भी रहती हैं इसके अंदर चेंज करवानी, उसका बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर एक इंजन ऑयल चेंज हुआ, सबसे मेजर पार्ट है। उसके बाद एयर फिल्टर चेंज हुआ, ऑयल फिल्टर चेंज हुआ, ये सब चीज़ें तो चेंज हुई हैं। बाकी इसके टेपेट सेट करवाए मैंने, उसके बाद इसकी पूरी वॉशिंग हुई है, लुब्रिकेशन हुई है एंड सारे नट नट टाइट हुए हैं एंड चेन ल्यूब तो वो कॉम्प्लीमेंट्री करते ही हैं, वॉशिंग तो है। तो अब चेन से बात कर लेते हैं भाई। दस हज़ार किलोमीटर चली है एंड दस हज़ार किलोमीटर पे ही इसका चेन सेट कर चला गया भाई। दस हज़ार किलोमीटर पे Hunter थ्री फिफ्टी का चेन सेट जवाब दे गया है भाई। तो एनफील्ड वालों ने, Royal Enfield वालों ने बोल दिया कि आपको इसका चेन सेट चेंज कराना पड़ेगा, क्योंकि चेन बीच बीच में से भाई अलाइनमेंट ख़राब हो सक गई है। जैसे कि देख सकते हो भाई, इधर से ठीक है, ये देखो ये ऊपर है नीचे है, तो भाई इसकी चेन ख़राब हो गई है, इसके स्प्रॉकेट्स भी घिस गए हैं। तो मतलब सिर्फ दस हज़ार किलोमीटर चली है ये। एंड ये तो भाई क्वालिटी दे रही है Royal Enfield. आज के टाइम में ढाई लाख रुपए की हो गई यार ये बाइक अब, और ढाई लाख रुपए में अगर ये क्वालिटी दे रही है एनफील्ड तो भाई कोई फ़ायदा नहीं है इसको लेके। एंड मैं भी बताऊंगा कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री एंड और या फिर you can say twenty twenty four में आपको बाइक ख़रीदनी चाहिए या फिर नहीं, वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे टोटल टेन थाउजेंड वाली सर्विस के लगे ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़, क्योंकि इसके अंदर लेबर नहीं होती एंड मेरे को कुछ तीन से चार घंटे लगे थे वहाँ पे। मैं अपॉइंटमेंट ले गया था फिर भी इतना टाइम लग गया था। एंड जिस डीलरशिप से मैंने वो सर्विस कराई थी उसके बारे में बात करनी है मेरे को। भाई मैंने ये ली थी चंडीगढ़ सेक्टर ट्वेंटी सेवन मनमोहन करके है Royal Enfield का, वो ही है यार एक चंडीगढ़ में एक, एंड उन्हीं की वर्कशॉप है इंडस्ट्रियल एरिया में ही।
मनमोहन के नाम से ही है वो, तो उसी से मैं सर्विस कराता हूँ। बट भाई वहाँ का staff is not that good, that good क्या भाई, वहाँ का स्टाफ बिल्कुल अच्छा नहीं है। वो मेरे को ना कभी इसकी वीडियो बनाने देते, मेरी पिछली बार भी उनसे लड़ाई हो गई थी इस चक्कर में, ना वो मेरे को कभी इसकी वीडियो बनाने देते, ना वो कभी मेरे को लिटिल फ़ोटो तक नहीं खींचने देते यार वो इसकी। मतलब मेरी है यार, मेरी बाइक है, मैं उसकी वीडियो बनाऊँ, उसकी फ़ोटो खींचूँ, उनको क्या, नहीं जी आप नहीं बना सकते, आप नहीं बना सकते, करने लग जाते हैं, लड़ने लग जाते हैं। एंड वहाँ का स्टाफ भाई बिल्कुल ठीक नहीं है। उन्होंने ज़बरदस्ती के मेरे दो तीन खर्चे भी उन्होंने गिनवाए थे कि ये भी चेंज होगा, ये भी चेंज होगा। जो जो दिक्कत मैंने इसके अंदर बताई थी ना कि टैपेट सेट करने हैं, ये करना है, वो करना है, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। बहुत ज़्यादा बोलने के बाद जाके उन्होंने टैपेट सेट करे। बाकी वर्क शर्कर्स हैं यार वो बहुत ज़्यादा, और मतलब और नए नए खर्चे आपके गिनवा देंगे, नहीं नहीं मतलब बाइक खोल के रख देंगे और नए नए खर्चे आपके गिनवा देंगे कि ये चेंज होगा, ये चेंज होगा। यार ये कोई बात नहीं होती ऐसे, मतलब मेरा बिल्कुल भी एक्सपीरियंस अच्छा नहीं उसके साथ। एंड मैं रिकमेंड भी नहीं करूँगा किसी को, अगर कोई ट्राई सिटी में रह रहा है तो मनमोहन ऑटोमोबाइल करके जो है Royal Enfield का ऑथोराइज्ड ऑथोराइज्ड ही है वो। अगर उससे आप लोग सर्विस कराना चाह रहे हो वर्कशॉप से, इंडस्ट्रियल एरिया फेज़ वन में है वो, वही मत करवाना बिल्कुल भी। मेरा एक्सपीरियंस बिल्कुल अच्छा नहीं है उसके साथ। एंड हाँ भाई मैं ये चीज़ खुल के बोल सकता हूँ नेट पे, क्योंकि मेरा जेन्युइनली अच्छा नहीं है। चाहे मेरे को अपने वर्कशॉप के अंदर वीडियो बनाने देना दे भाई, बाद में तो बना ही सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं जो जो चीज़ें मेरे को इसकी बहुत गलत लगी इस प्राइस रेंज के अंदर। एक तो यार बेसिक जो नेगेटिव्स हैं उसकी मैंने वीडियो ऑलरेडी डाल रखी है, वो आई बटन में इधर मैं डाल दूँगा, वो देख लेना, उसमें भी अच्छे खासे व्यूज़ आ रखे हैं भाई, देख लेना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा इस बाइक का। तो यार आज के टाइम पे जब मैंने ली थी ना, मेरे को टू लैक्स की पड़ी थी proper proper on road with accessories, जो मैंने Royal Enfield से खरीदी थी, एंड विद पेड नंबर, मैंने इसका नंबर भी खरीदा था। उसके बाद मेरे को दो लाख के अंदर मेरे को पड़ गई थी यार चंडीगढ़ के अंदर। आज के टाइम पे ये बाइक ढाई लाख टच कर चुकी है भाई, टू पॉइंट फाइव लैक्स। मतलब मैंने कुछ टाइम पहले पूछा था इसी का टू पॉइंट सेवन लैक्स तो सिर्फ एक शोरूम चल रहा था, अब I guess और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है, I am not sure. तो यार इस प्राइस रेंज में अगर आप एनफील्ड लेना चाह रहे हो, खासकर Hunter थ्री फिफ्टी, भाई मतलब there is a big no, मेरी मतलब बहुत बड़ी ना है कि इस प्राइस रेंज में अब आप Enfield Hunter three fifty at least मत लो यार, बिल्कुल भी नहीं है ये ढाई लाख रुपए वर्थ it नहीं है भाई बाइक बिल्कुल भी, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा कॉस्ट कटिंग करी हुई है एनफील्ड ने। एंड इसके ओ ई एम पार्ट्स यार इतने मतलब गंदी क्वालिटी के डाल रखे हैं यार, दस हज़ार किलोमीटर पे किसका चेन सेट चेंज होता है। पहले मेरे को लगता था तीन चार साल पहले की बात है, हिमालयन के अंदर ये दिक्कत आती थी, सिर्फ हिमालयन का चेन सेट इतनी जल्दी ख़राब होता था एंड वो चेंज होता था। मेरे को लगता है सिर्फ हिमालयन के साथ ये चीज़ है, नहीं यार एनफील्ड की क्वालिटी भाई बहुत डिग्रेड हो चुकी है, इसका भी चेन सेट जवाब दे दिया है। एंड हाँ सर्विसिंग के अंदर इसके ब्रेक पैड्स भी चेंज हुए थे, क्योंकि इसके ब्रेक पैड्स थोड़े थोड़े बचे थे, मतलब ट्वेंटी थर्टी परसेंट बचे थे। मैं कहा क्यों रिस्क लेना, ब्रेक पैड्स तो चेंज करा ही लो, वो कोई दिक्कत वाली बात बात नहीं, क्योंकि ब्रेक पैड्स क्या घिस जाते हैं भाई, डिपेंड करता है आप कैसे चला रहे हो। एंड अगर जो भाई फ़ैन बॉयज़ अगर इस वीडियो में कमेंट करेंगे हाँ कि यार तेरे राइडिंग स्टाइल पे डिपेंड करता है, तूने गलत चलाई होगी, तूने ये नहीं करी होगी, केयर नहीं करी होगी, भाई मैं एग्जांपल देता हूँ भाई, I am a petrol head, मेरे को अपने व्हीकल से बहुत ज़्यादा प्यार है। लाइक लेमन लैंग्वेज बताऊँ यार, मैं अपनी इतनी केयर नहीं करता था जितनी बाइक की केयर करता हूँ।
उसके बाद भी अगर चेन सेट जा रही है ना भाई, क्वालिटी इश्यूज़ हैं। एंड मैंने कितने अपने फेलो राइडर से पूछा है जिनके पास एनफील्ड है, हंटर वाले पूछा है, इंटरसेप्टर, कॉन्टिनेंटल जी टी, सबसे बात करें, मीटियोर, हिमालयन, सब ने बोला यार टेन थाउजेंड किलोमीटर पे O E M chain set किसी भी राइडिंग स्टाइल के साथ जा ही नहीं सकता, सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरे फ्रेंड की अपाचे में गया था, ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास का चेन सेट, मतलब चेन उसकी दिक्कत देने लग गई थी। अगर इसका चेन सेट जाता है ना ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर पर, मेरे को कोई दुख नहीं था भाई, ठीक है। चेन सेट कोई ज़्यादा महंगा नहीं है इसका, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का इसका एनफील्ड से ओरिजिनल अगर मैं लगवाऊँ भी, इंक्लूडिंग लेबर एंड ऑल, मेरे को वो बात नहीं तीन हज़ार भाई दस हज़ार किलोमीटर पे गई है ये, अभी कुछ भी नहीं चली है दस हज़ार किलोमीटर। यार आप टायर देख लो एक बार, टायर की हालत यार घिसे भी नहीं अभी तो टायर लिटरली फर्स्ट सर्विस हुई है अभी बस इसकी मेजर, इसका चेन सेट चला चुका है। वही यार देखो, अगर आपको एक सेंटेंस के अंदर मैं इसको सम करूँ तो एनफील्ड लोगे ना अगर आप, हंटर लोगे फिर कोई भी Royal Enfield लोगे, एक साल चलाने में तो उसको बहुत मज़ा आएगा, बट उसके बाद उसके खर्चे भाई आपको दिखने लग जाएंगे, रियलिटी ऑफ you know Royal Enfield. And वो जो खर्चे हैं भाई बहुत ज़्यादा होते हैं, अनएक्सपेक्टेड, लिटरली अनएक्सपेक्टेड। बाकी ऑयल्स वगैरह टॉप अप होते हैं सर्विस में, ये ब्रेक ऑयल हो गया, जो भी होता है यार बेसिक सर्विस, वो सब हुई थी। ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का मेरा बिल बना था। और यार अगर आपको इतने है कि नहीं भाई मेरे को हंटर बहुत पसंद है, मेरे को ले रही है, तो यार एक मेरा पर्सनल सजेशन है, पहली बात तो लो ही मत। अगर आप ले रहे हो तो यार इस कलर स्कीम के लिए ना टॉप एंड वेरिएंट में मत जाओ, नौ हज़ार रुपये डुअल कलर के लिए लेना वर्थ नहीं है। मैंने उस टाइम पे लिया था तब थोड़ा प्राइस भी कम था और मेरे को थोड़ी जल्दी थी, मेरे को पसंद आ गया था ये, बट मैं तो नहीं रिकमेंड करूँगा कि यार इस कलर स्कीम के लिए, मतलब डुअल कलर के लिए आप नौ हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दो, और कुछ फ़र्क नहीं है यार इसके अंदर। मतलब मैं नहीं कह रहा रेट्रो वेरिएंट लो, मेट्रो वेरिएंट ले लो, मिडिल वेरिएंट, उसके अंदर ग्रे कलर आता है, रेड आता है, वाइट आता है, और भी ग्रे भी दो टाइप के आते हैं, और भी एक आधा कलर आता है, मैं तो भूल गया मैं, येलो एक ग्रे ब्लैक भी आता है, एक येलो कॉम्बिनेशन में भी आता है, जो भी है मतलब वो ले लो, वो बढ़िया है, थोड़ा काइंड ऑफ इसे सस्ता, आपको नौ हज़ार रुपये सीधा सीधा फ़र्क पड़ेगा। और अगर आप हंटर ले रहे हो तो यार प्लीज़ Royal Enfield की एक्सेसरी मत लगवाना यार, प्लीज़ मत लगवाना। बाइक बंद कर दूँ। Royal Enfield की एक्सेसरी मैंने फिर इसका ये लगवाया था लेग गार्ड, वो देख लो भाई एनफील्ड का ओरिजिनल है, एंड ये जो इसका स्क्रम गार्ड है, ये दोनों मैंने डिलीवरी के साथ लगवाया था। थ्री थाउजेंड रुपीज़ का ये था and thirty one hundred rupees का वो था। यार छः हज़ार रुपये की एक्सेसरी है ये दो। उस टाइम मेरे को थोड़ी जल्दी थी, मैंने लगवा लिया, उस टाइम मार्केट में इसकी ज़्यादा एक्सेसरी अवेलेबल भी नहीं थी, तो मेरे को मतलब मजबूरन लगाना पड़ा। तो आप तो यार बिल्कुल ही मत लगवाना, बहुत गंदी क्वालिटी है इनकी यार। मतलब ये लेग गार्ड वही एक बार मेरी ना बाइक खड़े खड़े गिर गई थी, सिर्फ एक बार गिरी थी इस तरफ कसौली में, एंड ये लेग गार्ड भाई मुड़ गया था। लाइक बहुत हल्की क्वालिटी है यार, मैं ये कहूँगा। और स्क्रम गार्ड यार पता नहीं जीसस ने क्या फूक के बनाया ये, इनको ये नहीं पता कल को जब बाइक की सर्विस होएगी तो जो इंजन ऑयल ड्रेन नट है वो उसके नीचे इनको खोलना पड़ेगा। चलो ठीक है कोई बात नहीं, खोलना पड़ेगा। इनको ये नहीं पता अगर ये नीचे से फ्लैट है तो यार यहाँ पे पानी रुक जाएगा, तो एक ड्रेन नट एक होल ही कर देते इसके अंदर यार, कम से कम पानी तो निकलता है इसके अंदर। और जो आफ्टर मार्केट है वो इससे हाफ से भी कम प्राइस में मिलते हैं, इतने अच्छे डिज़ाइन होते हैं, उसके अंदर होल सब कुछ है, मतलब उसके अंदर ड्रेन नट तक का होल होता है कि आपको स्क्रम गार्ड खोलना ही ना पड़े। ये पता नहीं यार Royal Enfield ने क्या फूक के बनाया था। एंड भाई बा, बात इसके टायर्स की, इसमें आज सेवनटीन इंचेस के आते हैं, alloy wheels, top end variant है मेट्रो रेबल।
ठीक है ना। एंड सी एट के टायर्स मिलते हैं, इसमें दो टायर्स देती है एनफील्ड, एक सी एट के होते हैं और एक एम आर एफ के। मेरे सी एट के एम आर एफ वाले भाई बहुत गंदे टायर्स हैं, सही बताऊँ टू बी ऑनेस्ट, वो ना लुक में अच्छे हैं ना उनकी परफॉर्मेंस अच्छी है। ये सी एट वाले these are very good tyres, मेरे को बहुत अच्छे लगे। एंड और भी काफ़ी लोग बोलते हैं ये टायर्स के लिए, लाइक जी टी तक वाले इन टायर्स ही प्रेस करते हैं, जैसे वेरी गुड टायर्स ये वाले मिले। बाकी अगर आप ले ही रहे हो तो आपकी किस्मत की बात है और आपको कौन सा टायर मिल रहा है। आफ्टर मतलब आफ्टर ऑल अगर मैं आपको बोलूँ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ढाई लाख रुपए में Hunter थ्री फिफ्टी लेना अब बिग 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 नो भाई, बिल्कुल भी वर्थ it नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं इतना पैसा यार इस बाइक के ऊपर खर्च करके। कुछ टाइम इसका फेस लिफ्ट भी आ जाएगा, फिर उसके चक्कर में पता है फेस लिफ्ट आने में क्या होगा, जो ये वाला मतलब जब उस टाइम पुराना मॉडल हो जाएगा ना, आपको आफ्टर डिस्काउंट जितने की मैंने ली थी ना उससे भी महंगी मिलेगी। कोई सेंस नहीं यार लेने की इतनी महंगी बाइक। आप फेस लिफ्ट के बाद अगर इन्होंने कुछ इंप्रूवमेंट्स करी तो करी कह सकते हैं, बाकी अभी तो बिल्कुल भी कोई फ़ायदा नहीं है इसको लेके, क्योंकि यार फीचर्स के नाम पे ना ये Hunter fifty top end variant है, ये एक लिटिल कुछ भी नहीं ऑफर करती, सिर्फ फीचर्स के नाम पे कि साइड स्टैंड सेंसर देती है जो थोड़ा काम की चीज़ है ना। इनसे एल ई डी वो लाइट्स दी गई ना, हेडलाइट एल ई डी है ना, इनके इंडिकेटर्स एल ई डी हैं, ठीक है ना ही फुली डिजिटल इनका इंफोटेनमेंट भी नहीं कह सकते इसको, स्पीडोमीटर दिया गया इनसे, ये भाई एनालॉग विद डिजिटल मिक्स है यार ये, ठीक है। उसके बाद भाई जो इनके मिरर्स आते हैं वो वर्थ लाइक यूज़लेस ही हैं यार, वो भी एटी किलोमीटर्स पर आवर के बाद बिल्कुल शेक ही हो जाते हैं, कुछ नहीं दिखता। ये तो मैंने चलो आफ्टर मार्केट लगवाए हुए हैं। बाकी मतलब यार कुछ है नहीं अभी इसमें, इतनी महंगी बाइक इन्होंने कर दिया है लेने लायक, अब इसमें कुछ बचा नहीं है, क्योंकि ये जो इसके जिस सेगमेंट के अंदर फॉल करती है ये ज़्यादा स्पीड भी नहीं पकड़ती है, एक सौ बीस पे जाएगी, one twenty kilometres per hour, उसके बाद बस ये अपना जोर नहीं लगाएगी। बाकी ये वाली जो जो नेगेटिव्स की बात मैंने अच्छे से वीडियो के अंदर करी है, नेगेटिव्स वाली वीडियो की, उसका कमेंट मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, पिन कमेंट में पिन कमेंट में भी आपको मिल जाएगा और आई बटन में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा, अच्छे से देख लेना उसको और बताना। बाकी यार यही था, अब सम करके मैं आपको बताऊँ वही चीज़ है कि भाई मत लो इतनी एक्सपेंसिव, अगर आपको फिर भी है कि लेना है तो यार ये टॉप एंड वेरिएंट मत लो, ऐसे कोई खास फीचर्स ऑफर नहीं कर रही है ये। अब जैसे न्यू हिमालयन आई है, नई जी टी आई है, इन सब में जैसे इसने एल ई डी सेट वगैरह कर दिया, बट प्राइस भी भाई इंक्रीज़ हो चुका है, ठीक है। अगर इसको यही है भाई थ्री फिफ्टी सी सी लेना है, बहुत ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करेगा, ठीक है पावर प्रोड्यूस करता है, बट यार वो ना कभी कभी आपको जैसा आप हाईवे पे जा रहे हो ना यार, lack of like under power आपको फील होएगी, ज़्यादा भागती भी नहीं है बाइक, लाइक इससे ज़्यादा तो यार अपाचे टू हंड्रेड भाग जाती है, Apache R T R two hundred भाग जाती है यार, कोई सेंस नहीं है। थ्री फिफ्टी सी सी जस्ट नाम नाम का थ्री फिफ्टी है, क्योंकि Royal Enfield के लाइनअप में सबसे छोटा इंजन ही थ्री फिफ्टी आता है। एंड इस बाइक ने जब ये आई थी ना, जिस टाइम मैंने ली थी उस टाइम प्राइस के चक्कर में ना और कम ऑप्शन के चक्कर में इसने एक अच्छी खासी मार्केट कैप्चर करी थी, बट अब ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी नहीं बची है यार बाइक।
बहुत सारे इसके अंदर फ्लॉज हैं, वो मैंने वीडियो में बात करी है, उसके अंदर देख लेना। यही था यार, बाकी मेरा कोई एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा खास है नहीं इसका टेन थाउजेंड किलोमीटर्स और you can say एक साल इसको ऑन करने के बाद। तो और अगर आपको कोई भी मतलब कोई भी कमेंट्स हो, कोई भी आपको कुछ पूछना हो या फिर अपना एक्सपीरियंस करना हो शेयर, तो प्लीज़ कमेंट कर देना, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। और यार जो Royal Enfield के अंधे फ़ैन बॉयज़ है ना, प्लीज़ यार मत कमेंट करना, जो गलत है गलत है मैं बोलूँगा, जो सही है सही है बोलूँगा। एंड साफ सीधी बात, लोगों को लगता है मेरे को एनफील्ड ने बाइक भेजी है, भाई तुम लोग नंबर सर्च कर लेना यार, मेरे ब्रदर मेरे ब्रदर के नाम पे रजिस्टर्ड है ये बाइक, मैंने खुद पैसे दिए हैं यार इसके, ठीक है। देख लो भाई मेरे चैनल का नाम भी लिखा हुआ है इसके ऊपर। अगर कोई बंदा बाइक भेजता है ना एक एक साल के लिए, कोई भी कंपनी बाइक नहीं भेजती, कोई भी व्हीकल नहीं भेजती, देख लेना यार, मैंने खुद सारे पैसे आज तक मैंने खुद लगाए हैं इसके ऊपर। यार यही था आज की वीडियो के लिए, तो thank you so much for watching, also next vlog, till then take care, bye bye.
Please Sapakara sarakaba sabarakara sapakara sarakaba sabarakara sapakara sarakaba sapakara sarakaba sapa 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 sapa.